आपके प्रोड़क्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान एक बार फिर से खाने के तेल की कीमते घट सकती हैं, सरकार ने इस संबंद में कमपनियों से विचार करने को कहा है खाद सचीव ने तेल कमपनियों के साथ बैटक खी थी, इसमें हर लीटर पर कम से कम 10 रुपे कीमत घटाने की बाद कही गई इससे लोगों को रहत मिलेगी हाला की हाल में तेलों की कीमते 30 रुपे लीटर तक घटी थी सरकार अगर फिर से खाद तेलों के दाम घटाने में सफल लेती है तो तियोहाई सीजन में भी इसका फाइदा लोगों को मिलेगा खाने वाले तेल की कीमते अभी भी 150 रूपे से ही उपर है उपभोगता मंत्राले के मताबिक मुफली तेल का भाव अभी भी 187.55 रूपे लीटर है एक महीने पहले भी ये 187.88 रूपे लीटर था सरसो का तेल 173.9 रूपे लीटर है जो एक महीने पहले 195 से उपर था महीं बनस्पती तेल का भाव 155.2 रुपे है एक महीने पहले ये 165 रुपे से जाद था महीं बता दे आपको कि सोया तेल की कीमत एक महीने में 10 रुपे घटी है ये 165.5 रुपे से घट कर 157.8 रुपे लीटर पर आ गया है सूरज मुखी तेल का भाव इसी दोरान 185 से घट कर 171 रुपे लीटर हो गया है इस समय विदेशी बजारों में तेल की कीमत कम है ऐसे में भारत में भी घटाने की मांग हो रही है बीरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी झाल झाल झाल